खौफ और आतंक का पर्याय बन चुके माफिया डॉन अबू सलेम की नाम की गूंज फिर से आजमगढ़ जिले में सुनाई पड़ी है। माफिया डॉन अबू सलेम वैसे तो जेल में बंद है और अपने गुनाहों की सजा भुगत रहा है, लेकिन गाहे बगाहे अक्सर ही उसका नाम चर्चा में आ जाता है। ऐसा ही एक मामला आजमगढ़ जिले में फिर से सामने आया है, जिस वजह से हड़कंप मचा हुआ है। इस मामले में सरायमीर थाने में मुकदमा दर्ज किया गया है और इस मामले की जांच फूलपुर के सीओ अनिल कुमार वर्मा को सौंपी गई है। जैसे ही लोगों को इस खबर के बारे में पता चला तो एक बार फिर से जिले में माफिया डॉन अबू सलेम के नाम की चर्चा होने लगी। ये पूरा मामला किराए को लेकर बताया जा रहा है। एक व्यक्ति जिसका नाम रामेश्वर कुमार है, उसने सरायमीर थाने की पुलिस को एक शिकायती पत्र देते हुए आरोप लगाया कि माफिया डॉन अबू सलेम का भाई अबू हकीम अंसारी ने मुझे धमकी दी है और कहा है कि मैं तुम्हें जिंदा कटवा दूंगा। इस तरह के गंभीर आरोप लगाते हुए रामेश्वर कुमार ने कहा कि सरायमीर थाना क्षेत्र में new Chinese and Italian pizza restaurant नाम से उसकी दुकान है। इस दुकान का मालिक रामेश्वर कुमार है। उसने अबू हकीम अंसारी से रेस्टोरेंट का एग्रीमेंट करवाया है। पीड़ित का आरोप है कि अबू हकीम अंसारी रेस्टोरेंट पर आकर जबरदस्ती गल्ले पर बैठ जाता है और पैसे निकाल लेता है। मना करने पर अपने भाई और माफिया डॉन अबू सलेम का नाम लेकर धमकी भी देता है। रामेश्वर का आरोप है कि इस दौरान अबू हकीम अंसारी जाति सूचक गालियां भी देता है। रामेश्वर का कहना है कि आरोपी की दहशत पूरे मोहल्ले और बाजार में बनी रहती है। पीड़ित ने कहा है कि हमने सीसीटीवी कैमरा भी लगवाया था, जिसे आरोपी ने निकलवा दिया। ऐसे में आरोपी के विरुद्ध मुकदमा दर्ज कर मामले में वैधानिक कार्रवाई किए जाने की मांग रामेश्वर ने की है। वहीं पीड़ित की शिकायत पर अबू हकीम अंसारी पर मुकदमा दर्ज कर मामले की जांच शुरू कर दी गई है। वहीं बात करें अगर माफिया डॉन अबू सलेम की, तो उन्नीस सौ चौरासी में पहली बार वो मुंबई पहुंचा और अबू सलेम रोजी रोटी कमाने के लिए डिलीवरी बॉय के रूप में काम भी करता है। यहीं से अबू सलेम की मुलाकात अंडरवर्ल्ड के डॉन दाऊद इब्राहिम से होती है। यहीं पर अबू सलेम की मुलाकात अंडरवर्ल्ड के माफिया डॉन दाऊद इब्राहिम से भी होती है। इसके बाद अबू सलेम अपराध के दलदल के साथ और हवाला के कारोबार में फंसता चला जाता है। डॉन बनने के बाद अबू सलेम ने अपने ज़िले के नई उम्र के कई लड़कों को मुंबई बुलाना शुरू कर दिया था। गरीबी और बेरोजगारी से जूझ रहे इन लड़कों को पैसा और ऑटोमेटिक हथियार देकर अबू सलेम ने जमकर खूनी खेल भी खेला था। इसके बाद तो अबू सलेम का नाम एक से बढ़कर एक अपराधों के मामले में सामने आने लगा।
2 अगस्त उन्नीस सौ सत्तानवे को मुंबई के साउथ अंधेरी इलाके में एक मंदिर के बाहर टी सीरीज कंपनी के मालिक गुलशन कुमार की गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। इस मामले में अंडरवर्ल्ड डॉन अबू सलेम का नाम भी सामने आया था। अबू सलेम के कहने पर दो भाइयों अब्दुल रऊफ और अब्दुल राशिद ने इस घटना को अंजाम दिया था। वहीं हिंदी सिनेमा की चर्चित अभिनेत्री मोनिका बेदी और माफिया डॉन अबू सलेम का किस्सा हम सभी जानते हैं कि कैसे अपने खौफ से मोनिका बेदी का कैरियर इस डॉन ने चौपट कर दिया था। बहरहाल धमकी के इस मामले की जांच पुलिस कर रही है। पुलिस की जांच के बाद ही स्पष्ट हो पाएगा कि इस धमकी की आखिर क्या सच्चाई है। क्या जेल में बंद माफिया डॉन अपने गैंग को संचालित कर रहा है या फिर माफिया डॉन के भाई उसका नाम लेकर अपना रौब गालिब करना चाहते हैं। इस तरह की तमाम खबरों को देखते रहने के लिए हमारे channel CIB India news को भी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें। धन्यवाद।
CIB India news की सभी खबरों को देखने के लिए लाल रंग की बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, घंटी जरूर दबाएं ताकि हमारी सभी खबरों के नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचते रहें।